चलते चलते हंसते गाते यूं कटे सफर जिंदगी का, सफर जिंदगी का।
नमस्कार। ज़िंदगी एक सफ़र है सुहाना, तो आइए इस सुहाने सफ़र में हम आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं Shri Subhash Soral जी से, जो एक film निर्माता, निर्देशक एवं लाइन प्रोड्यूसर हैं। Kota में भी कई बड़ी फिल्मों की शूटिंग करवाने में इनका बड़ा योगदान रहा। ये मंचों से भी जुड़े हुए हैं, तो आइए हम इनसे आपकी मुलाकात करवाते हैं। सर नमस्कार।
नमस्कार।
आज आप हमारे शो में आए, हमें बहुत अच्छा लग रहा है, हम आपका स्वागत करते हैं।
मुझे भी सफ़र ज़िंदगी का जो आज आपने यहाँ बुलाया, मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा है आप लोगों के बीच आकर के।
सर, आपकी film लाइन में शुरुआत कब और कैसे हुई, आप हमारे दर्शकों को बताइए।
मेरी film लाइन में शुरुआत से पहले मैं स्टेज शो करता था।
जी।
Kota में चौहत्तर से हमने स्टेज लाइन चालू करी, स्टेज पे कलाकारी चालू करी।
हाँ जी।
फिर कलाकारी करते हुए 1980 में हमारे अंकल आर के सोरल जी ने film बनाई थी जल महल, जिसमें जितेंद्र, रेखा, प्राण आदि थे।
जी।
तो मैं जब छोटा भी था और मेरी इस लाइन में शुरुआत थी तो मैं बम्बे गया। बम्बे जा कर के मैंने शूटिंग में हिस्सा लिया और पूरी शूटिंग में मैं रहा, तो मुझे बहुत अच्छा लगा।
अच्छा।
उसके बाद में फिर हमारी छियासी में दूसरी film जो हमारी होम प्रोडक्शन थी, वो भी हमारे अंकल ने बनाई, सवेरे वाली गाड़ी, जिसमें सन्नी देओल, पूनम ढिल्लो, प्राण आदि कलाकार थे।
सवेरे अच्छा।
तो मेरे को लगा कि ये लाइन बहुत अच्छी है, क्योंकि मैं Kota से जुड़ा हुआ हूँ, मैं Kota में ही मैंने स्टेज किए हैं।
अच्छा, अच्छा।
तो मैं फिर मेरे दिमाग में आया, मैंने कहा क्यों ना अपना Kota में भी नाम किया जाए, Kota में भी film लाइन स्टार्ट की जाए।
शुरू कीजिए।
तो आ, हमारे मित्र थे रणवीर सिंह जी, जो Kota के ही हैं, वो उस टाइम बॉम्बे थे।
जी।
तो मैंने उनसे बात करी, मैंने कहा यार अपने Kota में भी अपन कुछ स्टार्ट करें।
हाँ।
तो सन नब्बे में जलियांवाला बाग film, जिसमें विनोद खन्ना, शबाना आजमी, परीक्षित सानी, बहुत अच्छे अच्छे कलाकार थे, उनके साथ हम Kota आए और Kota में हमने शूटिंग करी।
जी।
तो वो Kota की शूटिंग की पहली शुरुआत थी। हमारे मित्र लोगों की कृपा है कि उन्होंने विश्वास किया और Kota में आए। तो मेरा शुरू से सपना था कि मेरे Kota का नाम film लाइन में आए।
उसके पहले मैंने Kota में स्टेज बहुत किए, कम से कम डेढ़ सौ दो सौ स्टेज हमने Kota में किए।
हाँ जी। स्टेज शो का भी आपको शौक रहा?
जी, हमारे गुरु थे महेंद्र त्रिवेदी जी, प्रभंजन दीक्षित जी, दयानंद सप्रे जी। तो इनके साथ हमने स्टेज शो किए। स्टेज शो में कलयुग के सपूत, फिर मैंने रावण की भूमिका भी करी, रामलीला में भी काम किया।
अच्छा, अच्छा।
ये सब हमारे गुरुदेवों का था जिन्होंने हम पे विश्वास किया और हमको इस लाइन पे, स्टेज लाइन में लाए। उसके बाद हम फिर Film में जुड़ गए।
जी।
तो आज Kota का नाम बॉलीवुड में, हॉलीवुड में, दोनों में हुआ है। तो ये सबका सहयोग और सबके प्यार की वजह से हुआ है।
सर, जैसा कि अभी आपने बताया कि आपने काफ़ी स्टेज शो किए, तो स्टेज शो के प्रोग्राम के आप कोई पसंदीदा डायलॉग हमारे दर्शकों को ज़रूर सुनाइए।
जी हाँ, स्टेज शो तो हमने काफ़ी किए, लेकिन उस स्टेज शो में जो सबसे प्रिय नाटक हमारा था कलयुग के सपूत, तो उसका मैं एक डायलॉग सुनाता हूँ।
जी।
मैं उसमें पिता की भूमिका में था, मेरे पांच बेटे होते हैं, तो उसका एक मैं डायलॉग आपको सुनाता हूँ कि वाह रे वाह भगवान, तूने भी कैसे कैसे कपूतों को जन्म दिया है।
हाँ जी। जी। ज़रूर।
अरे भगवान जब किसी को देता है तो छप्पर फाड़ कर देता है, किसी को दस बारह, किसी को दो पाँच और किसी को तो देता ही नहीं। पर मुझको तो बीच में पेंडुलम की तरह लटका दिया, कम ना ज्यादा, पूरे पांच दिए हैं, पांच, पांच पांडव। <laughs> खैर साहब, एक को तो मैंने बना दिया शहर का बहुत बड़ा डॉक्टर, एक जनाब जज है जज, अरे तीसरे तो वकील हैं, और चौथे, चौथे तो नेता हैं नेता। <laughs> पांचवें तो हमारे गुरु निकले, पक्के बिजनेसमैन हैं पक्के। ऐसा लगता है भगवान ने सारा की सारा डिपार्टमेंट मेरे घर में ही खोल दिया। <laughs> तो इस तरह का डायलॉग।
जी।
खैर अब देखना यह है कि इनमें से कौन मेरा हो सकता है, कौन मेरी इतनी बड़ी जायदाद संभाल के रख सकता है। तो इस तरह का नाटक का स्टार्टिंग डायलॉग था।
सर बहुत अच्छा, आपने बहुत अच्छा डायलॉग सुनाया।
और धन्यवाद। उसके बाद हमने, हमारे गुरु ने रामलीला स्टार्ट करी थी, तो रामलीला करना भी एक चैलेंज वर्क था। तो पता नहीं हमारे गुरु ने हमें क्या देखा कि उन्होंने मुझको रावण का रोल दिया, और रावण का रोल उन्होंने बखूबी निभाया, क्योंकि डायरेक्टर ही वो होते हैं जो कलाकार को आगे बढ़ाते हैं।
अच्छा।
उन्होंने मुझ पर विश्वास किया। तो मैं आपको एक छोटा सा रावण का डायलॉग भी सुनाता हूँ, दर्शकों को भी मैं निवेदन करता हूँ कि मुझे झेलें।
जी, ज़रूर।
<laughs> हम लंकेश हैं, वज्र को अखरगर कीनो है चलेश पास, चंदन की चंद्रकाशी कीनी चंद्र बंदना, दंडक में कीनो हूं कालखंड, मानो काल की हो कालखंडना। <laughs> केशव को दंड, ऐसे कई दंड खंडे हम, मेरे भुजदंडन की बड़ी है विडंबना। तो ये रावण का डायलॉग है।
क्या बात है सर, आपने तो किरदार को यहीं पे बता दिया।
तो ये सब हमारे गुरुओं की और हमारे डायरेक्टर साहब जो महेंद्र त्रिवेदी से, उनकी ही कृपा है जिससे कि आज हम आगे बढ़े।
बहुत। सर, लॉकडाउन के बाद film लाइन में आपकी क्या गतिविधियां चल रही?
क्योंकि इस लॉकडाउन ने पूरे साल भर तक film लाइन ही नहीं पूरे इंडिया को झकझोर दिया, जिसमें अच्छे से अच्छे व्यापारी, अच्छे से अच्छे film मेकर और अच्छे से अच्छे और जो मीडियम क्लास था उसको भी काफ़ी फर्क पड़ा।
जी।
लॉकडाउन के बाद हमारे film लाइन का बहुत बुरा हाल हो गया था, फिल्में बननी बंद हो गई। उसके बाद अब सब निर्माता वेब सीरीज की तरफ आए।
जी।
तो Kota में भी जो Kota Fectory फर्स्ट सीजन हमने किया था, उसके बाद उन्नीस से उन्नीस में, बीस सौ उन्नीस में सॉरी, उसके बाद फिर उनका दूसरा सीज़न Kota में आया और अभी पिछले दिनों ही मैंने उसकी शूटिंग Kota में कराई। तो Kota में लॉकडाउन के बाद वापस film शूटिंग के दरवाजे खुल गए हैं। अभी फ़िलहाल हमने एसपी साहब के कहने से एसपी सिटी पुलिस की भी एक डॉक्यूमेंट्री बनाई है जो बहुत ही शीघ्र जनता के बीच में आएगी। तो अब Kota में film नगरी के द्वार खुल गए हैं और Kota में विकास के भी काफ़ी आयाम, जिसमें रिवर फ्रंट और Kota के चौराहे, Kota की सड़कें, ये सब शांति धारीवाल जी ने अभी जो सरकार है इसने काफ़ी विकास के आयाम अभी चालू कर रखे हैं। और मैं समझता हूँ कि ये रिवर फ्रंट और ये सारे चौराहे जब पूरे हो जाएंगे तो Kota का रूप बहुत अलग होगा।
सौंदर्यीकरण में उनका काफ़ी उनका बहुत
सौंदर्यकरण में शांति धारीवाल साहब का बहुत साथ है, इसके लिए हम शांति धारीवाल साहब को film नगरी की तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं और पूरा विश्वास दिलाते हैं कि आप जो भी Kota में विकास कराएंगे तो मैं पूरे विश्वास के साथ कहता हूं कि जो भी film निर्माता, निर्देशक ज़्यादा से ज़्यादा Kota में आ सकेंगे, मैं पूरी कोशिश करूंगा। बस ओम बिरला जी से और शांति धारीवाल से मेरा एक ही निवेदन है आपके मंच के माध्यम से कि Kota में एयरपोर्ट शीघ्र लाया जाए ताकि बड़े-बड़े बॉलीवुड के कलाकार भी Kota में आ सकें।
यहाँ ये सुविधा होना
बस ये मेरा एक निवेदन है और ये आपके सफ़र ज़िंदगी के मंच के माध्यम से भी मैं हमारे जनप्रतिनिधियों पर ये बात कहना चाहता हूँ कि हमारी रिक्वेस्ट सुने और Kota में ओम बिरला जी साहब जो लोकसभा अध्यक्ष हैं, शांति धारीवाल साहब जो हमारे Kota के विकास पुरुष हैं, वो एयरपोर्ट लाएं और Kota के विकास को और गति प्रदान करें।
नए कलाकारों को आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन किया है। मैं चूंकि अब Kota में हॉलीवुड बॉलीवुड सबकी शूटिंगें चालू हो चुकी हैं और यूट्यूब भी आज कल ऐसा माध्यम है जो कई कलाकार पैदा कर रहा है और लोगों में काफ़ी इंटरेस्ट जाग रहा है। तो नए कलाकारों का मेरा एक, एक ही संदेश है कि वो एक होके रहें। दूसरा, जो उनको आगे बढ़ाता है गुरु, उसको कभी नहीं भूलें। अपने गुरु से आशीर्वाद लेके वो काम करें और आगे बढ़ें और मन में द्वेषता किसी के प्रति नहीं रखें। सिर्फ एक ही बात रखें कि हम कलाकार हैं और हमें अच्छा काम करना है।
तो उनकी सफलता उन्हें जरूर मिलेगी।
जी, अगर वो नेक काम से चलते हैं, नेक इरादे से चलते हैं, तो सफलता उनके कदम चूमेगी। आपस में एक दूसरे को लड़ाना या एक दूसरे की बात एक दूसरे से करना, ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए। कलाकार में सिर्फ, सिर्फ एक जज्बा होना चाहिए कि मैं कला के क्षेत्र में कितनी ईमानदारी से अपना कार्य करूं, वही होना चाहिए। तो आजकल जो नए बच्चे हैं उनका जो भी रुझान है बहुत अच्छा है और हम पूरी उम्मीद करते हैं कि मेरी बात से विचलित ना हो बल्कि तटस्थ हों और अपने कार्य को आगे बढ़ाएं।
सर, Kota में कौन सी फिल्मों की शूटिंग आपके माध्यम से हुई?
जी, जब हम बम्बे गए तो उस समय, अ, यहाँ हमारे यहाँ शुक्ला जी थे जो एडिशनल एसपी थे यहाँ पे Kota में, पुलिस में थे। उनके माध्यम से एक शूटिंग आई थी, आ, वो थी वो machis, जिसमें कि गुलजार साहब थे।
अच्छा, हाँ जी,
जो machis की शूटिंग यहाँ हुई, उसके पहले जलियांवाला बाग की शूटिंग हुई थी, जैसे मैंने आपको बताया। तो machis की शूटिंग के बाद में दिल लगी की शूटिंग हुई, छियासी और नब्बे के बीच में ये दोनों शूटिंग हुई। तो इसमें भी हमने अपना जो भी हमारा प्रोडक्शन का जो भी कार्य था वो किया। उसके बाद उन्नीस सौ नब्बे में Kota के ही हमारे निर्माता थे दयानंद सप्रे, जो हमारे गुरुओं में से भी रहे हैं, जिन्होंने हमको स्टेज पे भी काफ़ी डायरेक्शन दिए। उनकी film जीजा साली वो Kota में बनी, जो सारी शूटिंग Kota में हुई और वो शूटिंग काफ़ी अच्छी चली भी।
अच्छा,
इसके बाद तो मैं क्या बताऊं आपको, वो मजरूह सुल्तानपुरी जी का एक शेर याद आता है कि मैं अकेला ही चला था जानी बे मंजिल मगर लोग साथ जुड़ते गए और कारवां चलता रहा। तो वही कारवां लगातार आगे बढ़ रहा है। उसके बाद 2017 में थोड़ा सा गैप बीच में पड़ा क्योंकि मैं बॉम्बे चला गया था। तो 2017 में बद्रीनाथ की दुल्हनिया, जो करण जौहर जी की धर्मा प्रोडक्शन की मूवी थी, उसकी Location देखने के लिए मैंने बॉम्बे में भी रिक्वेस्ट करी। मैंने कहा हमारा Kota बहुत अच्छा है। तो हमारे जो मिनिस्टर थे शांति धारीवाल जी, जो Kota को काफ़ी विकास के आयाम पे ले गए, उन्होंने सेवन वंडर यहाँ बनवाया। काफ़ी अच्छी अच्छी Location है, तालाब को उन्होंने बहुत अच्छा बनाया, बारादरी और जिसको अपन के एस टी कहते हैं, किशोर सागर तालाब, ये काफ़ी अच्छा सुंदर बनाया। शाहबाग की छतरियाँ हैं, छत्रविलास गार्डन है। तो Kota में इतनी सुंदर सुंदर चीज़ें जब हमारे मिनिस्टर साहब विकास पुरुष शांति धारीवाल जी ने बनाई, तो मेरा भी मन किया कि क्यों ना इन जगहों की शूटिंग कराई जाए। तो हमने बॉम्बे जाके करण जौहर जी से निवेदन किया कि साहब हमारा Kota बहुत अच्छा है, एक बार आप पधारो। लेकिन सिर्फ विमान की सेवा यहाँ नहीं होने की वजह से पहले तो करण जौहर जी ने मना किया कि भाई बड़े कलाकार हैं, वरुण धवन हैं, आलिया भट्ट है, हमारे डायरेक्टर बड़े हैं, तो वो बिगर विमान के तो आएंगे नहीं। तब भी मैंने उनसे रिक्वेस्ट करी, मैंने कहा सर प्लेन से जयपुर तक आ जाएं, जयपुर से हम कार से, वीआईपी कार से आ जाएंगे। तो उन्होंने मेरी रिक्वेस्ट को स्वीकार किया और उन्होंने अपनी टीम को, डायरेक्टर जो शशांक खेतान डायरेक्टर थे उनको भेजा, कैमरा टीम को भेजा। तो जब वो रेकी पे आए और हमने उनको यहाँ की पूरी Kota की Location बताई तो वो काफ़ी खुश हुए और उन्होंने कहा सोरल साहब हम शूटिंग Kota में अवश्य करेंगे। बहुत खुशी हुई। बद्रीनाथ की दुल्हनिया की शूटिंग Kota में हुई, आलिया भट्ट, वरुण धवन सब आए, बड़े बड़े कलाकार आए। तो वो शूटिंग के बाद, हाँ इसमें एक ज़रूरी बात यह थी कि पहले आलिया भट्ट को जयपुर की बेटी बताया था। तो जब मैं प्रीमियर पे गया और हमने साथ बैठ कर के film को देखा तो मैंने रिक्वेस्ट करी, मैंने कहा सर Kota में शूटिंग हुई है, मेरे Kota का नाम बॉलीवुड में होना चाहिए, ये मेरी तमन्ना है शुरू से। तो हम हमने रिक्वेस्ट करी कि इस आलिया भट्ट को Kota की बेटी बताया जाए। तो वो रिक्वेस्ट भी हमारी मानी और आलिया भट्ट को Kota की बेटी बताया। तो मेरा दिल बड़ा खुश हुआ। उसके बाद इस सिलसिले को हमने आगे बढ़ाया। फिर Mardani 2 की शूटिंग हुई। हमारे मित्र हैं अजय शर्मा जी, जयपुर के हैं, उनके साथ मिलकर के हमने Mardani 2 की शूटिंग भी Kota में करी और रानी मुखर्जी की थी, यशराज Film की थी, वो शूटिंग भी काफ़ी सक्सेस हुई। ये अपने सैफ अली खान साहब, इनकी शूटिंग शेरगढ़ में कराई मैंने, बारह के बारह ज़िले में, वो शूटिंग काफ़ी अच्छा हुई, लाल कप्तान।
ये हमारी film लाइन के लिए, Kota के लिए बहुत अच्छा रहा कि उस टाइम हमने दो शूटिंगें Kota में कराई, जिसमें मर्दानी टू के साथ साथ लाल कप्तान और Kota Fectory, जो कि बच्चों के ऊपर वेब सीरीज़, कोचिंग के बच्चों पर टीवीएफ कंपनी ने बनाई थी, वो वेब सीरीज़ का फर्स्ट सीज़न Kota में बना और उसको काफ़ी पसंद किया गया, फॉरेन तक में उसको पसंद किया गया। तो इस तरह Kota में फिल्मों का सिलसिला जारी रहा और अब बॉलीवुड के साथ साथ हमने हॉलीवुड की शूटिंग भी Kota में कराई, जिसमें बीबीसी लंदन की द राज, जो हमने उमेद भवन पे, ब्रजराज भवन में, शाहबाग में काफ़ी जगह शूटिंग वो कराया। उसके बाद में आए थे फेसबुक वाले, फेसबुक की शूटिंग हमने Kota डोरिया की और उनके जो टावर थे फेसबुक के, उसकी शूटिंग, वो भी बॉलीवुड वाले उसमें हॉलीवुड वाले आए थे। तो इस तरह से Kota में सिलसिला चलता रहा। सबके सहयोग से, जिला प्रशासन का सहयोग, पुलिस प्रशासन का सहयोग, यहाँ की जनता का सहयोग, आप सबका सहयोग मिलता गया। Kota के कलाकारों का, Kota में जो मेरी टीम है, जिसमें भुवनेश मावर विक्की है, जिसमें मनीष आर्य हैं, जिसमें आर एस तोमर साहब हैं, तो इसके साथ साथ राजेश कहार है, अजय सिंह हैं, काफ़ी लोग हैं इसमें, विवेक डिम्पल हैं जो कि अभी Kota स्कूल ऑफ ड्रामा के नाम से चलाते हैं। तो मैं जो भी कलाकार लेता हूँ, मैं उनसे लेता हूँ। एक टीम वर्क होता है, मैं अकेला कुछ नहीं कर सकता, पूरी टीम ने मिलकर इस कार्य को प्रसिद्ध किया, इस Kota को प्रसिद्ध किया। साथ में हमारे शांति धारीवाल साहब जो मिनिस्टर है, अभी भी मिनिस्टर हैं, ओम बिरला साहब जो हमारा बहुत बड़ा Kota का नाम किया, लोकसभा अध्यक्ष हैं, उन्होंने भी हरदम फ़ोन करके जब भी मेरी शूटिंग हुई, सोरल साहब कोई दिक्कत तो नहीं है, कोई दिक्कत हो तो आप मुझे बताएं। तो सबका सहयोग रहा, तो सबके सहयोग से ही ये कारवां आगे बढ़ा जो आज आपके सामने है।
सबके सहयोग से।
मैं Kota के जो आपके Safar Zindagi Ka के दर्शक हैं उनका, और Safar Zindagi Ka के आप जो निर्माता हैं, जो आपके डीओपी हैं, सबका मैं शुक्रिया अदा करता हूं कि आज आपने इस मंच पर मुझे बुलाया, मुझे बुलाकर सम्मानित किया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
सर, आप हमारे शो में आए, इसके लिए बहुत धन्यवाद। आपका जो हॉलीवुड और बॉलीवुड में जो योगदान है वो बहुत ही अच्छा है, आप बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं। यहाँ के नए कलाकारों को भी आप बहुत अच्छा गाइड कर रहे हैं। सर नमस्कार।
धन्यवाद।
मैं भी Safar Zindagi Ka के निर्माता और सारी टीम का बहुत बहुत धन्यवाद अर्पित करना चाहता हूँ कि आपने मुझे इस लायक समझा कि आज आपके बीच बैठ कर के दो बातें हो रही हैं। इसके लिए मैं Safar Zindagi Ka के दर्शकों को और आपकी पूरी टीम को बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।
ज़िंदगी का सफ़र हंसते मुस्कुराते चलता रहे, उमंगों का दिया सदैव जलता रहे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ नमस्कार।